हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टू मैं चानल आज हम बनाएंगे पोटेटो चिल्ली यह बहुत ही क्रीस्पी और टेस्टी होती है इसे बच्चे बड़े सभी खाना पसंद करते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले बड़े वाले आलू लेंगे उसे पील आफ करके धोलेंगे और उसे इस तरीके से काटेंगे यह देखिए फिंगर चिप्स की तरह ही इसे काटना है आलू को काटने के बाद पेपर टावल पर या सुखी कपड़े के उपर रखें जिससे इसका मौश्यर सुख जाए पोटेटे चिली बनाने के लिए हमें चाहिए दो अनियन इसे बड़े साइस में काट लेंगे दो सिम्ला मिर्च एक गाजर जिंजर गार्लिक बारी कटा हुआ और एक टमाटर यह ओप्सनल है आप चाहिए तो इसकीप कर सकते हैं आलू को काटने के बाद इसे पेपर टावल पर या कपड़े के उपर रखकर इसका मौश्चर हटा दे यह देखिए मौश्चर हट चुका है इसमें से अब इसमें डालेंगे मैदा दो चमच कॉण फ्लावर दो से तीन चमच डालेंगे नमक आप अपने स्वाद अनुसार ही डालें और इसे मिक्स करेंगे आप आलू को इस तरीके से टॉस भी कर सकते हैं जिससे मैदा और कॉन फ्लावर आलू में अच्छी तरीके से कोट हो जाएंगे यह देखिए इस तरीके से अब एक पैन लेंगे उसमें ऑईल डालेंगे ऑईल देखिए अच्छी तरीके से हीट हो चुका है ऑईल को मेडियम फ्लेम में ही रखेंगे अब इसमें कोटेड आलू को इसमें डाल देंगे आलू को हमें मेडियम फ्लेम पर ही फ्राइ करना है और इसे लाइट फ्राइ करेंगे डी फ्राइ नहीं करेंगे कंट्यूनियोस स्टर करना है यह देखिए इस तरीके से हमें लाइट फ्राइ करना है इसे प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए इस तरीके से इसे लाइट फ्राइ करना है और इसके बाद इसे फ्रीज में दो से तीन खंटे के लिए रख देंगे जिससे ये थोड़ी सी हाड हो जाएंगे अब सॉस बनाने के लिए एक पैन में ओल डालेंगे दो से तीन चमच जिंजर गार्लिक डालेंगे हरी मिर्च इसे लाइट फ्राइ करेंगे अनियन डालेंगे सिम्ला मिर्च गाजर और टमाटे डाल देंगे स्टर करेंगे इसे कंटियोन स्टर करते हुए लाइट फ्राइ करेंगे ये देखिए इस तरीके से लाइट फ्राइ करना है अब इसमें फैनिगर डालेंगे एक चमच सॉय सॉस दो चमच डालेंगे टमाटर सॉस दो चमच क्रश ब्लैक पेपर सॉल्ट एकॉर्डिंग टेस्ट डालेंगे सॉय सॉस में भी नमक होता है इसलिए नमक कम ही डालें चीनी थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्श पाउडर हाफ चमच आप चीली सॉस भी डाल सकते हैं स्टर करेंगे अब इसमें दो चमच कॉन फ्लावर को पानी में मिक्स करके डालेंगे ये बहुत थिक लग रही है इसमें पानी मिक्स करेंगे इसे बॉइल होने देंगे ये देखें बॉइल होने लगा है गैस को आफ कर देंगे अब आलू को हमें फिर से फ्राई करना है इसलिए ओल लेंगे एक पान में और इसमें आलू को डालेंगे इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे इसे डीफ फ्राई करना है ये देखें डीफ फ्राई हो चुके हैं इसे प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरीके से सभी आलू को फ्राई कर लेना है अब सॉस को फिर से गरम करेंगे और इसमें फ्राई किया हुआ आलू को डाल देंगे इसे मिक्स करेंगे इसे जल्दी जल्दी मिक्स करना है नहीं तो आलू सॉफ्ट हो जाएंगे ये देखिए, मिक्स हो चुका है, गैस को आफ कर देंगे, अब इसे एक प्लेट में सर्फ कर लेते हैं, ये देखिए, पोटेटो चिली बन के तयार है, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी है, इसे बच्चे बड़े सभी खाना पसंद करते हैं, तो पारिश के मौसम में बिल्कुल रेस्टरंट जानी की जरूत नहीं है, आप भी इसे घर पर बनाईए, और सभी को खिलाईए, सभी को बहुत पसंद आएंगे, और आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज इसे लाइक, शियर और सब्सक्राइब करें, थैं तो खिलाएंगे लाइक, तो शियर खिलाएंगे, जाज खिलाएंगे, लाइक्स थाज़ जाओे रखिए.